नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए Class 12th Home Science गृह विज्ञान और ये चैप्टर नंबर हमारा 14 होने वाला है और इसका नाम है निगमित संप्रेषण तथा जनसंपर्क। ये हमारे न्यू सिलेबस के अनुसार बताया जा रहा है इस चैप्टर में। क्लास ट्वेल्थ के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और बच्चों का बहुत ज्यादा डिमांड था कि सर एक चैप्टर अभी नहीं हुआ है, कृपया करके उस चैप्टर को बना दे, तो आप सभी के लिए ये चैप्टर आ चुका है। आइए अब इसकी शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट से। सबसे पहला पॉइंट हमारा इसका है इसके मूलभूत संकल्पनाओं के बारे में। किसके मूलभूत संकल्पना? तो निगमित संप्रेषण तथा जनसंपर्क जो टॉपिक है इसके मूलभूत संकल्पनाओं के बारे में जानना है। तो देखिए, निगमित जो संप्रेषण है यह एक स्वस्थ संगठनात्मक परिवेश का निर्माण करता है, मतलब एक अच्छे सोसाइटी का निर्माण करता है, एक अच्छे समाज का निर्माण करता है। किसी भी संगठन संस्थान में कर्मचारियों, साझेदारों, संचार माध्यमों और ग्राहकों में जानकारी साझा करने के अतिरिक्त विशेषज्ञों और सामान्य जानकारी रखने वाले व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार के लोगों में जानकारी का प्रसार करना होता है निगमित संप्रेषण। अर्थात समझ लीजिए इस बातों को, यहाँ पे ना आपको कॉर्पोरेट्स के बारे में जानना है, बड़े-बड़े कंपनियों के बारे में जानना है, कॉर्पोरेट के बारे में जानना है। तो इसमें क्या होता है कि एक स्वस्थ समाज का निर्माण करना, सोसाइटी का निर्माण करना, परिवेश का निर्माण करना। इसके अलावा संस्थान में जो कर्मचारी होते हैं, किसी बड़े-बड़े कंपनियों में जो काम करने वाले वर्कर होते हैं, साझेदार होते हैं, मतलब पार्टनर्स होते हैं, संचार माध्यमों और ग्राहकों में जानकारी साझा करने के अतिरिक्त के अलावा, इसके अलावा विशेषज्ञों, सामान्य जानकारी रखने वाले व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार के लोगों में जानकारी का आदान प्रदान करना ही निगमित संप्रेषण के नाम से जाना जाता है। अगले स्लाइड में बढ़ते हैं। अगला स्लाइड हमारा कहता है जनसंपर्क क्या होता है। जनसंपर्क से आप क्या समझते हैं? जनसंपर्क का सीधा अर्थ है जनता से संपर्क रखना, मतलब आम लोगों से जो संपर्क होता है, कनेक्टिविटी होती है, इसे ही हम जनसंपर्क के नाम से जानते हैं। जनसंपर्क क्या है? एक प्रक्रिया है, एक माध्यम है, एक स्टेप है जो एक उद्देश्य से व्यक्ति या वस्तु की छवि, महत्व एवं विश्वास को समूह अथवा समाज में स्थापित करने में सहायक होता है। यह एक उद्देश्य मतलब क्या होता है कि जनसंपर्क अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप बताएंगे कि जनसंपर्क का सीधा मतलब, आसान मतलब है जनता के साथ संपर्क रखना, पब्लिक के साथ रिलेशन बनाना।
जनसंपर्क एक प्रक्रिया है जो एक उद्देश्य से व्यक्ति या वस्तु की छवि, महत्व एवं विश्वास को समूह अथवा समाज में स्थापित करने में सहायता प्रदान करता है। जनसंचार के विभिन्न उपकरणों के माध्यम से समाज या समूह से जीवंत संबंध बनाने में यह सेतु का भी काम करता है। सेतु अर्थात ब्रिज का। एक बड़े बड़े कॉर्पोरेट से या बड़े बड़े जगहों से एक आम पब्लिक के बीच में जो रिलेशन बनता है, जो संबंध बनता है, जो जानकारियाँ साझी की जाती है, मतलब जो जानकारियाँ एक जगह से दूसरी जगह तक फैलाई जाती है, इसके बीच में यह सेतु का काम करता है, ब्रिज का काम करता है। तो ये जनसंपर्क के बारे में था। अगला पॉइंट हमारा कहता है निगमित संप्रेषण के प्रकार के बारे में बताइए। तो देखिए, निगमित संप्रेषण एक स्वास्थ्य संगठनात्मक परिवेश का निर्माण करता है। हमने पहले भी स्लाइड में आपको बताया था ये बात। किसी भी संगठन संस्थान में कर्मचारी, साझेदारों, संचार माध्यम और ग्राहकों में जानकारी साझा करने के अतिरिक्त विशेषज्ञों और समान जानकारी रखने वाले व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार के लोगों में जानकारी का प्रसार करना निगमित संप्रेषण कहलाता है। देखिए, निगमित संप्रेषण ब्रांड मतलब बड़ी-बड़ी कंपनियों का जो ब्रांड होता है, सृजन और रख रखाव करता है। कौन? निगमित संप्रेषण। और संग-, संगठन जो होते हैं उनकी प्रतिष्ठा का भी ध्यान रखता है। यह कंपनी के ब्रांड को संगठन के भीतर और बाहर दर्शाता है, दिखाता है, भीतर से भी और बाहर से भी। अतः निगमित संप्रेषण का प्रक्रम संगठन और बाहरी संस्थानों के मध्य संपर्क को सुनिश्चित करता है। तो यहाँ पे ये निगमित संप्रेषण के प्रकार के बारे में था। आशा करता हूँ कि आपको सारे पॉइंट समझ में आ रहे होंगे। अब हम इसी पॉइंट में आगे बढ़ते हैं। आजकल इसका उपयोग एक सकारात्मक निगमित छवि प्रदर्शित करता है। एक चीज को दर्शाने के लिए, किसी भी ब्रांड के छवि को दर्शाने के लिए, उसके इज्जत प्रतिष्ठा को दर्शाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। साझेदारों के साथ मजबूत संबंध निर्मित करने, जनता को नए उत्पाद और उपलब्धियों की जानकारी देने के लिए जनसंपर्क साधन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा का मतलब होता है बाजार में एक दूसरे से कंपटीशन, इसमें वृद्धि, जानकारी की उपलब्धता और संचार माध्यमों की बहुलता ने अधिकांश संगठनों के लिए प्रतिष्ठा प्रबंधन को प्राथमिक बना दिया है। प्रतिष्ठा प्रबंधन का मतलब होता है उसके आबरू, उसका इज्जत, किसका? ब्रांड का।
निगमित संप्रेषकों द्वारा व्यावसायिक तरीकों से संभाला जाता है। संकट नियंत्रण के लिए कार्य करना, वैश्विक संप्रेषण और समझ के लिए विवेकपूर्ण दृष्टिकोण बनाना, जटिल संप्रेषण संसाधनों और प्रौद्योगिकियों का उपयोग में लाना निगमित संप्रेषण का महत्वपूर्ण प्रकार माना जाता है। तो ये सारे पॉइंट्स इसमें काफी महत्वपूर्ण हैं। अगला हमारा पॉइंट है जनसंपर्क के प्रकार। देखिए, पहले हमने यहाँ पे बात किया था इसके मूलभूत संकल्पनाओं में निगमित संप्रेषण के बारे में, उसके बाद हमने जनसंपर्क के बारे में बात किया था, इसके बाद हमने निगमित संप्रेषण के प्रकार के बारे में बात किया, अब हम जनसंपर्क के प्रकार के बारे में बात कर रहे हैं। तो आइए जनसंपर्क के प्रकार को जान लेते हैं। निगमित जनसंपर्क विभाग और जनसंपर्क एजेंसियां जो होती है उनके द्वारा किए जाने वाले प्रकार्यों में बहुत से प्रकार एक जैसे ही होते हैं। नीचे इनका अधिकांश समान प्रकार दिया जा रहा है। जैसे कि पहला है जनसंपर्क नीति, जनता के द्वारा कनेक्टिविटी बनाने के नियम। निगमित जनसंपर्क नीति को विकसित और अनुशासित करना और इसे शीर्ष प्रबंधकों और सभी विभागों के साथ साझा करना, जनसंपर्क एजेंसियां भी यही कार्य करती है। जितने भी जनसंपर्क एजेंसियां हैं वह इसी प्रकार के नियमों के माध्यम से जनता के द्वारा संपर्क बनाती है। दूसरा पॉइंट है वक्तव्य और प्रेस विज्ञापन होते हैं, विज्ञापियां होती है, ये सारी चीजें हैं। जनसंपर्क क्रमिकों द्वारा निगमित वक्तव्य, प्रेस के द्वारा प्राप्त की गई या छापी गई प्रतिलिपियां, अधिकारियों के भाषण आदि तैयार किए जाते हैं। इस प्रक्रम में वे कंपनी, उत्पाद, नीतियों की सकारात्मक छवि को निर्मित और प्रस्तुत भी करते हैं। तो ये जनसंपर्क के प्रकार के अंतर्गत आता है। अब हम आगे के पॉइंटों में देखते हैं। तीसरा पॉइंट इसमें कहता है प्रचार करना। संचार माध्यमों और समुदायों को कंपनी की गतिविधियों और उत्पादों द्वारा घोषणाएं प्रेषित करना, प्रोत्साहन अभियानों की योजना बनाकर संचार माध्यमों द्वारा उनका प्रचार करना भी एक आवश्यक कार्य माना जाता है, एक जरूरी काम के रूप में देखा जाता है। व्यापक रूप से प्रेस और लोगों की पूछताछ का उत्तर देना भी इसका एक प्रकार्य के रूप में जाना जाता है। तो ये तीन पॉइंट्स इसमें काफी महत्वपूर्ण है, जनसंपर्क नीति और दूसरा पॉइंट है वक्तव्य और प्रेस विज्ञप्तियां, और तीसरा है प्रचार करना। ये सारे पॉइंट्स आप सही तरीके से याद कर लीजिएगा। तो हमारा अगला पॉइंट कहता है संबंध बनाना। जनसंपर्क क्रमिकों से अपेक्षा की जाती है कि वे सरकारी इकाइयों के साथ-साथ अच्छे पड़ोसियों जैसे संबंध बनाएं। इसमें पर्यावरण संरक्षण मानकों का अनुपालन, स्थानीय लोगों को रोजगार का अवसर देना, इलाके के विकास कार्यक्रमों में सहयोग करना, इसमें भाग लेना, स्थानीय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संबंध बनाना। उन पे अपेक्षा की जाती है कि वे समाज में लेना आदि शामिल है। कंपनी साझेदार जो होते हैं, जो कंपनी के शेयर होल्डर होते हैं, जो कंपनी में निवेशक होते हैं और अन्य निवेशकों के मध्य संप्रेषण मतलब कि प्रचार प्रसार के लिए बात करने के लिए संबंध बनाए रखना भी एक महत्वपूर्ण प्रकार है, काम है। कभी-कभी जनसंपर्क एजेंसियों को वार्षिक या त्रिमासिक रिपोर्ट भी तैयारी करनी पड़ सकती है और साझेदारों के साथ बैठकर योजनाएँ भी तैयार करनी पड़ सकती है। तो ये सारी चीजें संबंध बनाने के अंतर्गत आता है। अगला पॉइंट हमारा है प्रकाशन। कभी-कभी जनसंपर्क एजेंसियों को स्थानीय पत्रिकाएँ तैयार करने और प्रकाशित करने का भी काम करना होता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्या होता है, कभी-कभी जनसंपर्क एजेंसियाँ जो जितने भी होते हैं इन्हें स्थानीय पत्रिकाओं को प्रकाशित करने का भी काम दिया जाता है। अगले स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। अगला स्लाइड हमारा कहता है जनसंपर्क गतिविधियों के प्रमुख क्षेत्र कौन-कौन से हैं। ये भी वीवीआई पॉइंट्स हैं कि जनसंपर्क गतिविधियों के प्रमुख क्षेत्र आपसे अगर पूछा जाए तो पहला पॉइंट तो आप बताएँगे कि प्रेस के साथ संबंध। जनसंपर्क व्यक्तियों को प्रेस के सभी स्तरों अर्थात संपादक से संवाददाता तक मधुर संबंध रखने हेतु प्रेस और जनसंपर्क दोनों अपनी रोजी रोटी के लिए एक दूसरे पर ही निर्भर होते हैं, एक दूसरे के पूरक हैं। अच्छी लिखी हुई सही समय पर प्रेस विज्ञापन मतलब कि विज्ञप्तियां जो होती है, पत्रिकाएँ जो होती है वो उपलब्ध कराना, संवाददाता को उनके लेख लिखने में मदद करना, आसान उपलब्धता, प्रेस की आलोचना से दूर रहना, पक्षपात और कुछ पत्रों को अनुचित पक्ष लेने से बचना प्रेस संबंधों की कुछ विशेषताएँ हैं। जनसंपर्क कर्मी को संगठन के उत्पाद या सेवाओं की जानकारी के प्रचार के समय संगठन की संस्कृति को सामने लेना चाहिए। पत्रकारों को व्यापार में बने रहने के लिए समाचार चाहिए ताकि लोग उसको जान सके, पहचान सके। अगर किसी के पास न्यूज ही नहीं होगा तो उस न्यूज चैनल को लोग क्यों देखेंगे। जितने भी लोग न्यूज चैनल देखते हैं आज के समय में आपको पता है कि आज तक हो गया, इंडिया टीवी हो गया या फिर रिपब्लिक भारत हो गया, इन सब के पास इतने सारे न्यूज होते हैं ना कि कुछ ना कुछ नए खबर ये हमेशा चलाते रहते हैं। इसी कारण से तो पब्लिक इनको पसंद करती है। तो जनसंपर्क को प्रचार चाहिए। इस प्रकार दोनों का मध्य जो है, मतलब दोनों के आसपास में लेन और देन बना रहता है। जनसंपर्क और प्रेस के इस अंतर निर्भरता को समझना चाहिए। तो ये जनसंपर्क गतिविधियों के प्रमुख क्षेत्र में प्रेस से संबंध बनाना था। इसी में हमारा अगला पॉइंट कहता है विज्ञापन देना, मतलब कि प्रचार करने के लिए पैसे देना या फिर कुछ और।
तो एक उत्पाद स्वयं के गुणों के आधार पर नहीं बिकता है, चाहे प्रोडक्ट बड़ा हो या छोटा हो, वो अपने गुण पे नहीं बिकता, उसे कौन जानता है। इसी जान पहचान को बढ़ाने के लिए क्या किया जाता है, विज्ञापन किया जाता है, एडवर्टाइजमेंट करवाया जाता है। विज्ञापन करने का जो उद्देश्य है, मोटिव है, वो जानकारी फैलाना, लोगों के उत्पाद के उपभोग में राजी करना, प्रभावित करना हो सकता है। विज्ञापन देने के लिए बहुत से संचार माध्यम है, जैसे समाचार पत्र, रेडियो, टीवी और कई अन्य। सामान्यतः जनसंपर्क जो है वो व्यक्ति विज्ञापन के बजट और माध्यम को तय करते हैं। तो ये विज्ञापन देना है। तीसरा पॉइंट इसी में है प्रकाशन। देखिए, विवरण और या फोल्डर या फिर प्रचार पुस्तिका, पैम्पलेट, परिपत्र, संस्थानिक पत्रिका, मतलब स्थानीय पत्रिकाएं जो होती है, इस प्रकार की सामग्री को प्रकाशित करने का दायित्व जो है वो जनसंपर्क विभाग का होता है। सामग्री तैयार करते समय सरलता, मतलब आसानी से, स्पष्टता, साफ-साफ, लागत कितना लग रहा है, संगठन की सही छवि और उसके आकर्षक होने का पूरा ध्यान दिया जाता है जब भी किसी एडवर्टाइजमेंट को प्रकाशन किया जाता है उस समय। चौथा पॉइंट हमारा कहता है अन्य संचार माध्यमों से समन्वय। देखिए, अन्य श्रव्य दृश्य संचार माध्यम, फ़िल्म, प्रदर्शनी, विज्ञापन, पट्टों, कठपुतली और लोकगीत का उपयोग जनसंपर्क विभाग के प्रचालनों के दायरे में ही आते हैं। अच्छी सार्वजनिक बातचीत और फोन पर शिष्ट बातचीत भी संगठन के सकारात्मक छवि में योगदान दे सकता है, क्योंकि बोले गए शब्द अभी भी संप्रेषण का सबसे पुराने तरीकों में से एक माना जाता है। उन्हें अन्य प्रचार माध्यम जैसे रेडियो और दूरदर्शन से भी अच्छे संबंध बनाए रखने होते हैं। ये चौथा पॉइंट था। पांचवा पॉइंट इसी में कहता है जनसंपर्क के संगठक। स्थानीय प्रेस के साथ साथ जनसंपर्क व्यक्ति को स्थानीय समाज, वित्तीय विश्लेषक, बैंक वाले, प्रमुख बेड़े संस्थानों, शेयर धारकों, संभावित निवेशकों से संबंध बनाकर रखने होते हैं। आंतरिक जनसंपर्क गतिविधियों में अधिकारियों सहित सभी कर्मचारी और अन्य जो वरिष्ठ कार्मिक होते हैं, वरिष्ठ मतलब होता है सीनियर, इन सभी से संबंध बनाए रखना इसी में शामिल होता है, जिससे जनसंपर्क कर्मी को सभी जानकारी प्राप्त हो जाता है, सभी इंफॉर्मेशन उन्हें वहाँ से पता चल जाता है। इससे उसे संगठन में होने वाले सभी घटनाओं की जानकारी आसानी से मिल जाता है और उनके पास ये जानकारियाँ रहती भी है। अगला पॉइंट हमारा कहता है जनसंपर्क के साथ सिद्धांत। ये वीवीआई पॉइंट रहेगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप इसे बिल्कुल सही तरीके से याद रखिएगा। सबसे पहला है जनसंपर्क के साथ सिद्धांत में कि सच बताइए, जनता को जानने दीजिए कि क्या हो रहा है, उनसे झूठ मत बोलिए, और कंपनी के चरित्र, विचारों, प्रथाओं का यथार्थ चित्र प्रस्तुत कीजिए जो वास्तविक हो।
दूसरा है काम द्वारा सिद्ध कीजिए। संगठनों के प्रति जनता की धारणा 90 प्रतिशत उससे बनती है जो वह करता है और 10 प्रतिशत उससे जो वह कहता है। तीसरा है ग्राहकों की सुनिए। कंपनी को अच्छी सेवा देने के लिए समझना आवश्यक है कि जनता क्या चाहती है। जनता के इच्छा के अनुसार ही कंपनी को चलना पड़ेगा, तभी कंपनियाँ चल पाएगी। और उसकी क्या आवश्यकताएँ हैं, क्या चाहत है, ये बात ग्राहक का कंपनी को सुनना पड़ेगा। कंपनी के उत्पादों, नीतियों, प्रथाओं के बारे में मिली जन प्रक्रियाओं के शीर्ष निर्णायक कर्ता और अन्य कर्मचारियों को सूचित करते रहना चाहिए। तो ये ग्राहक के बारे में था। अगला पॉइंट हमारा कहता है आने वाले कल के लिए प्रबंध कीजिए। मतलब जनता की प्रक्रियाओं का पूर्वानुमान लगाइए और कठिनाइयाँ पैदा करने वाले तरीकों को हटा दीजिए, हटा दीजिए और प्रतिष्ठा बनाइए। तो ये आने वाले कल के लिए प्रबंध करने के बारे में था। अब हम आपको आगे की स्लाइड में लेके चलते हैं। अगला स्लाइड हमारा कहता है पांचवा पॉइंट, जनसंपर्क को इस तरह संचालित कीजिए जैसे कि सारी कंपनी उस पर निर्भर करती है। मतलब निगमित संबंध एक प्रबंधन प्रकार है। किसी भी निगमित नीति को यह जाने बिना कि उसका जनता पर क्या प्रभाव पड़ेगा लागू नहीं करना चाहिए। पहले जनता का राय, जनता का डिसीजन देख लेना चाहिए। जनसंपर्क व्यावसायिक एक नीति निर्माता होता है जो कि विविध प्रकार की निगमित संप्रेषण गतिविधियों को संभालने के योग्य भी होता है। तो ये पांचवा पॉइंट था। अब छठे पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसे समझे कि कंपनी का वास्तविक चरित्र उसके लोगों द्वारा प्रदर्शित होता है। एक कंपनी के बारे में सबसे सशक्त राय अच्छी या बुरी उसके कर्मचारियों के शब्दों और कार्यों से ही बनता है। उस फैक्ट्री या जो भी कंपनी होती है उसके जो काम करने वाले वर्कर होते हैं उन्हीं की बातें सबसे ज्यादा मानी जाती है। परिणाम स्वरूप प्रत्येक कर्मचारी सक्रिय अथवा सेवानिवृत्त जनसंपर्क में शामिल होता है। निगमित संप्रेषण का उत्तरदायित्व है कि प्रत्येक कर्मचारी की क्षमता को बढ़ाएँ और ग्राहकों, मित्रों, साझेदारों और सार्वजनिक अधिकारियों के प्रति ईमानदार, ज्ञानवान दूत बने, ताकि उनके कंपनी की प्रतिष्ठा, मान, चरित्र लोगों के बीच में, जनता के बीच में अच्छी छवि बनाए रखने में सफलता हासिल करे। अगला पॉइंट हमारा कहता है शांत, धैर्यवान और प्रसन्नचित्त रहिए। शांत रहना जरूरी है, धैर्यवान रहना जरूरी है, प्रसन्नचित्त रहना जरूरी है। जानकारी और जनसंपर्कों के दृढ़ और तर्कीक ध्यान के साथ अच्छे जनसंपर्क के लिए आधार तैयार कीजिए। वर्तमान के विवादास्पद 24 घंटे के समाचार चक्रों की भारी संख्या में निगरानी रखने वाले संगठनों में रहते हुए यह कठिन हो सकता है। परंतु याद रखिए, जब संकट खड़ा होता है तो ठंडे दिमाग वाले ही सर्वश्रेष्ठ संप्रेषण करते हैं। अर्थात जो लोग हड़बड़ी में रहते हैं, बहुत तेजी में रहते हैं, गुस्से में रहते हैं, वो सही संप्रेषण कर ही नहीं सकते। हमेशा कूल रहने वाले व्यक्ति, ठंडे रहने वाले व्यक्ति ही सही न्यूजों को निकाल के लोगों तक पहुंचाते हैं। संप्रेषण भी यहाँ पे दो प्रकार का है, आंतरिक संप्रेषण और बाह्य संप्रेषण। आंतरिक संप्रेषण किसे कहते हैं? यह संप्रेषण संगठन के नियोक्ता कर्मचारियों के मध्य में ही होता है, अंदर में, भीतर में, कंपनी के अंदर में होता है। किसी संगठन को बांधे रखने के लिए, समेटे रखने के लिए कर्मचारियों के मनोबल को बढ़ाना, पारदर्शिता को प्रोत्साहित करने हेतु धीरे-धीरे होने वाली क्षति को कम करना एक महत्वपूर्ण साधन समझा जाता है। इसे हम आंतरिक संप्रेषण कहते हैं। और ये अप्रभावी संप्रेषण भी होता है। कई आंतरिक समस्याओं का मूल कारण अप्रभावी संप्रेषण को ही माना जाता है। दूसरे नंबर पे है बाह्य संप्रेषण। यह संप्रेषण संगठन के सदस्यों और बाहरी दुनिया के बीच होता है। सदस्य और बाहरी दुनिया के बीच बाह्य संप्रेषण भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह सकारात्मक छवि का सृजन करता है, पॉजिटिव चीजों को बनाता है। ब्रांड संरक्षण, जनसंपर्क बनाना जैसे महत्वपूर्ण प्रकार्यों को योग्य बनाता है और इसमें वृद्धि करता है। वैश्विक समाज में बाह्य संप्रेषण विपणन में भी कई बार मदद करते हुए देखा गया है। तो ये बाह्य संप्रेषण के बारे में था। अगला पॉइंट हमारा कहता है आवश्यक ज्ञान एवं कौशल। देखिए, कौशल आपको एक बेहतर और प्रभावी संप्रेषक बनाने में सक्षम बनाते हैं। ये आपको संदेशों को बनाने और सफलतापूर्वक संप्रेषित करने में सहायता प्रदान करता है। श्रवण कौशल स्वयं सीखे जाते हैं। इसके अलावा बातचीत का जो कौशल होता है या संपर्क साधना होता है, ये अवलोकन करके ही सीखा जाता है। प्रस्तुतिकरण, किसी भी न्यूज को कैसे हम प्रस्तुत करते हैं, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर का उपयोग भी इसमें शामिल होता है, जिसमें औपचारिक परीक्षण की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार उच्चारण, निष्प्रभावन, सार्वजनिक भाषण, टेलीफोन शिष्टाचार, आधारभूत लेखन कौशल, निर्णय लेना, तनाव प्रबंधन के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम होते हैं। समय प्रबंधन के लिए भी कुछ प्रशिक्षण की आवश्यकता हो सकती है। बहुत से कार्य प्रबंधक इसे अनुभव द्वारा भी विकसित कर लेते हैं। तो ये आवश्यक ज्ञान एवं कौशल के बारे में था। इसमें सबसे पहला पॉइंट है श्रवण कौशल। श्रवण एक सक्रिय प्रक्रिया है जिसके तीन भाग होते हैं, सुनना, समझना और प्रतिक्रिया सुनना। आपके शरीर का एक भौतिक पहलू है जिसमें ध्वनियों को ग्रहण करना, उनका अर्थ निकालना शामिल होता है। आप बातचीत के हिस्से के रूप में यह सुन सकते हैं, या फिर ध्यान से सुनने के से भिन्न भी हो सकता है। आप किसी भी चीज को सुन के उसका सही समझ निकालना यह आपके कौशल का पहला भाग होता है, आपके स्किल्स का ये पहला भाग होता है। समझना वह है जहां आपका मस्तिष्क आप द्वारा सुने गए शब्दों का प्रक्रम करके पूरी बातचीत के संदर्भ में अर्थ निकाल लेता है। इस स्तर पर आपको जानकारी संप्रेषित होती है, आपने जो सुना है वही आप समझ लेते हैं और उस पर फिर प्रतिक्रिया देते हैं, अपना जवाब देते हैं। इसके अलावा है अंतः व्यक्तिगत मतलब कौशल जो आंतरिक होता है। तो इसमें क्या होता है, व्यक्ति की व्यापारिक संगठनों के अंदर सामाजिक संप्रेषण और बात द्वारा योग्यता की माप के रूप में जाना जाता है। ऐसे कौशल में पारस्परिक क्रिया उपयोग में आता है, सकारात्मक कौशल देखने को मिलता है, प्रतिष्ठा की उत्पादकता बढ़ जाती है क्योंकि द्वंद्व कम हो जाता है। यहाँ पे आ, मतलब बहुत ज्यादा कंपटीशन नहीं होता। औपचारिक परिस्थितियों में यह संप्रेषण को सरल और सुविधाजनक भी बना देता है। अच्छे कौशल वाले लोग सामान्यतः उन्हीं भावनाओं को नियंत्रित कर सकते हैं जो कठिन परिस्थितियों में उत्पन्न होती है, जो बहुत ही मुश्किल दौर में उत्पन्न होने वाली परिस्थितियां होती है, उसे काबू में करना बहुत जरूरी होता है। पॉइंट हमारा कहता है समझौते के कौशल। समझौते की प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसमें किसी किसी मुद्दे या सौदे के संदर्भ में दोनों पक्षों के कुछ बिंदुओं पर असहमति होती है, दोनों एक दूसरे से सहमति नहीं रखते हैं। समझौते द्वारा प्रत्येक पक्ष दूसरे को मनाने का प्रयास करता है। यहाँ सामान्यतः उससे अधिक मुद्दे और तथ्य होंगे जिनका ऐसे सौदे में उपयोग किया जा सकता है। दोनों पक्ष के लिए पूरी तरह से तैयार होना चाहिए। अच्छे समझौते द्वारा यह संभव है कि दोनों पक्ष एक सुखद सौदे पर पहुंच जाए और दोनों इसके लिए तैयार भी हो जाए। अगला पॉइंट हमारा है प्रस्तुतिकरण। अब हमारा ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सिंगल प्रश्न में पूछा जा सकता है, प्रस्तुतिकरण कौशल। यह कौशल विचारों और जानकारी को संप्रेषित करने में प्रयुक्त होता है। प्रस्तुतिकरण में वक्ता का व्यक्तित्व सामने आता है और यह सभी भागीदारों के बीच तुरंत पारस्परिक संवाद करने की अनुमति देता है। एक अच्छे प्रस्तुतिकरण में सम्मिलित हैं विषय वस्तु, रूपरेखा, पैकेजिंग, मानवीय त्वचा। विषय वस्तु में वह जानकारी होता है जिसकी लोगों को आवश्यकता होती है। जानकारी उतनी होनी चाहिए इन सब चीजों में जितनी कि एक बैठक में श्रोता मतलब सुनने वाले ग्रहण कर सके, रूपरेखा वहां पे तैयार किया जा सके और इनका जो क्रम है वो व्यवस्थित होना चाहिए ताकि श्रोता इसे समझ सके। ये नहीं कि आप बैठ के कुछ से कुछ प्रस्तुत कर रहे हैं, कुछ से कुछ बोल रहे हैं और अगले को समझ में ही नहीं आ रहा है। अगला पॉइंट है हमारा मानवीय तत्व। एक अच्छा प्रस्तुतिकरण याद रखा जाता है क्योंकि उसके साथ व्यक्ति का मतलब अस्तित्व कहिए, मनोभाव कहिए जुड़ जाता है। कई बार आपने देखा होगा कुछ एडवर्टाइजमेंट ऐसे आते हैं जिनके साथ आपको बड़ा लगाव हो जाता है। आपको फिर भी श्रोताओं की आवश्यकताओं के विश्लेषण करके उनका चयन करने की जरूरत होती है। उदाहरण के लिए बहुत से दफ्तरों में, बहुत से ऑफिस में कर्मचारी के जन्म दिवस पर अन्य अवसरों पर कार्ड भेजे जाते हैं। कार्ड के साथ एक वरिष्ठ व्यक्ति उन्हें व्यक्तित्व बधाई देने जाता है, वो उन्हें बहुत अच्छा लगता है। तो ये मानवीय तत्व के रूप में जाना जाता है। छठा पॉइंट हमारा कहता है तालमेल स्थापित करना। तालमेल किसी संबंध में विश्वास, तालमेल किसी संबंध में विश्वास, सामंजस्य को स्थापित करता है। अन्य लोगों का समर्थन और सहयोग प्राप्त करने की कला के रूप में देखा जाता है। देखिए, संप्रेषण का 93% आपके हाव भाव और बात करने के ढंग से ही संप्रेषित होता है। संदेश का केवल सात प्रतिशत भाग ही शब्दों द्वारा पहुंचाया जा सकता है। संप्रेषण की चेतन, अचेतन दोनों स्तर पर कार्य करने की योग्यता विकसित कर आप सीखेंगे कि कम अवधि में किसी भी के साथ गहन संपर्क और विश्वास कैसे स्थापित किया जा सकता है। तो ये तालमेल ही है, ये तालमेल करना है। सातवां पॉइंट और अंतिम पॉइंट है प्रभावी निर्णय लेना। निर्णय लेना एक जटिल प्रक्रिया हो सकता है। साथ ही प्रत्येक सफल व्यक्ति के पास यह कौशल होना जरूरी है कि निर्णय लेने में मानवीय और भौतिक तत्व सम्मिलित होते हैं। इन सभी घटकों का आकलन या वरीयता निर्धारित कर परिणाम का पूर्वानुमान लगाकर सभी संबंधित पक्षों का अधिकतम हितों का ध्यान रखना चाहिए और निर्णय लेने चाहिए। उदाहरण के लिए विद्यार्थियों के रूप में आप कुछ जेब खर्च आपको जो मिलता है, इतने खर्चे के विकल्प होते हैं, जैसे खाद्य पदार्थ, सिनेमा, मित्र, परिवार, सदस्यों के लिए उपहार और कई बार फोटोकॉपी इत्यादि करवाना, तो आप इसी बात से संतुष्ट हो सकते हैं और आवश्यकताओं का ध्यान रख के इसे पूरा कर सकते हैं। इस तरह से आपने देखा Class 12th Home Science गृह विज्ञान चैप्टर 14, जिसका नाम था निगमित संप्रेषण तथा जनसंपर्क, नए सिलेबस के अनुसार बनाया गया था। तो आशा करता हूं कि आज के वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।